हलो दोस्तों मैं हूँ तरुन और क्या आप जानते हैं मोत किसा सा सुनने के बाद जज पैन की निप को क्यों तोड़ देते हैं और क्या आप जानते हैं डॉक्टर हमेशा सफेद रंग के कोट ही क्यों पहना करते हैं और क्या आप जानते हैं खाना बनाने वाले सिलेंडर का र डिजाइन कर रहे हैं जो हमारे मीजिक को सीधे हमारे ब्रेन में स्ट्रीम करेगा इसी के साथ वो एक ऐसी तकनीक पर भी काम कर रहे हैं जो इंसानी दिमाग को कम्प्यूटर से जोड़ देगी इससे ये दुनिया ही बदल जाएगी जब भी हमारे अपनों के साथ कुछ बुरा होने वाला होता है तब हमें कभी न कभी उसका पूर्वा अभास हो जाता है ऐसे ही 2016 में एक परिवार के साथ हुआ जब परिवार की एक 5 साल की बच्ची लेटी लेटी बिस्तर में रोने लगी इसके बाद उसकी मा ने उससे पूछा आफिर वह रोग यू रही है तब उस बच्ची ने रोते-रोते जवाब दिया कि दादी मा गुजर गई यह वा सुनक में टोकियो एरपोर्ट पर एक दिन एक ऐसा व्यक्ती उतरता है जिसके पास टाउरेट नाम के एक ऐसे देश का वीजा होता है जो कि इस दुनिया में है ही नहीं इतना ही नहीं दोस्तों वह व्यक्ति बताता है कि उसका देश टाउरेट एक हजार साल पुराना है यह सुनकर एरपोर्ट के एक सिक्योर्टी ओफिसर उस व्यक्ति को लोक अप में बंद करते थे हैं लेकिन सबसे आश्चरे की बात यह थी कि अगले ही दिन वह रहस्यमाई तरीके से लॉक अप से गायब हो जाता है जिसके बात कोई भी उसे खोज नहीं पाता लेकिन चांकारों का ऐसा मानना है कि शायद वह दूसरे ग्रह से आया हुआ कोई व्यक्ति था जो गलती से धर्ती पर आ गया होगा दक्षिन कोरिया की राजधानी सोल में होली से मिलते जुलते एक फेस्टिवल को मनाया जाता है जिसे मड़ फेस्टिवल कहते हैं कोरिया ने इस फेस्टिवल को बड़े ही जोर-जोर से एक साथ मनाते हैं इस फेस्टिवल में लोग एक दूसरे पर कीचर्ड फैक्ट गया है और जवान यूवक यूवक्तियों के लिए यह तिवार किसी अफसर से कम नहीं है इस दोरान बहुत से यूवक्ति अपने दिल की बात एक दूसरे से कह देते हैं एक दूसरे पर कीचर्ड फैक्ट ना और लोगों को उठा कर कीचर्ड में फैक्ट देना यह फेस्टिवल का पहला अकर्शन होता है फेस्टिवल को बनाने के लिए एक कीचर्ड का पूल तया फैक्ट नमबर 11 दोस्तों भारतिये 2000 के नोट में आगे दो जगे और पीछे एक जगे बबल्स इसलिए बने होते हैं क्योंकि यह बबल्स वह तारीक बताते हैं जिस तारीक यह नोट पहली बार चलन में आया था आपको बता दें यह बबल का सिक्वेंस होता है 9, 11 और 16 जि वह ऐसा क्यों करते हैं साइक्लोजी की माने तो नाख फुझलाने वाला इंसान उस समय ज्यादा नर्वस होता है और हर वक्त यह सोचता रहता है कि सामने वाला व्यक्ति उसके बारे में क्या सोच रहा है अमेरिका के जाने माने राष्चती अबराहिम लिंकल को उनके मडर से पहले ही पता चल गया था कि उनकी हत्या होने वाली है तो इस बात की तरफ इशारा करता था कि उन्हें अपनी मौत का पूरों आभास पहले ही हो चुका था और कि आपको पता है भारत के भूत पूर परधान मंतरी इंद्रा खांधी को भी अपनी हत्या का पूर्वा भास पहले ही हो गया था अपनी हत्या से एक दिन पहले जब वो उडिसा में एक सम्मेलन में संबोधित कर रही थी तो उन्होंने कहा आज मैं यहाँ हूँ, मैं कल नहीं रहूँगी लेकिन रास्ट हिद की देखभाल की जिम्मेदारी भारत के प्रतियक नागरिवों के कंदे भर है Fact No.8 चलिए मैं आपको बताता हूँ, एक रिसर्च के अनुसार, ट्विटर में एक दिन में इतने शब्द लिखे जाते हैं, कि उन सभी शब्दों को 10 मिलियन पेज की एक पुस्तक में बर सकते हैं Fact No.7 अगर आप किसी के घर में मेहमान मुन कर जाएं, और वह आपको अपनी जीब दिखाएं, तो आपको कैसा लगेगा? शायद आपको बहुत बुरा लगेगा, है ना? लेकिन मैं आपको ये बात बता दू, कि दुनिया में एक ऐसी जगह है, जहाँ आपने घर में आए मेहमानों का स्वागर, जीब दिखागर किया जाता है, उस जगह का नाम है तिबब Fact No.6 आपको दिन में कितनी बार चीक आती है, अगर आपको चीक आती है, तो उसे रोकने का परियास ना करें, क्योंकि चीक को रोकने का परियास आपके लिए खातक साबित हो सकता है, चीक को जबरदसी रोकने से आपके सिरिया गर्दन की रक्त भाही का कूप सकती है, और आपकी मौद भी हो जए हैई, इसलmee छीथ को کभी ना रोते है. पैक्ट नबर फाइव, क्या आपको पता है ताश की गटी में कितने बात्शा होते हैं? ताश की गटी में चार बात्شा होते हैं, जो कि इतिहास के चार महान बातशाओं का प्रचेने दित्रू करते हैं, जो इस प्रकार है, हुकुम, राजा डेविट, कलब, सिकंदर महार, दिल, धारलेमन, हीरा, जूलियस सीजर बैक नमबर फोर, आपने कभी किसी पार्ग में घोडे पे सवार किसी व्यक्ति की मूर्ति को देखा ही होगा उन मूर्तियों में किसी घोडे के दो पेर हवा में, और किसी मूर्ति के घोडे के चारो पेर जमीन पे देखे होंगे दोनों प्रकार के मूर्तियों में फर्क ऐसा देखा जाता है कि जिस मूर्ति के घोड़े के दो पैर हवा में होंगे उसका मतलब वेह विक्ते युद में मारा गया है और जिस मूर्ति के घोड़े के चारो पैर जमीन पर होंगे उस व्यक्ति की मित्यूप प्राकरतिक रूप से हुई है पैक्ट नमबर थ्री कभी आपने सोचा है कि हमारे घर के किचन में रखा गया कैस सिलेंडर किसी और रंग को छोड़ कर लाल रंग का ही क्यों होता है क्योंकि लाल रंग के विवलेंग बहुत ज्यादा होते हैं जो की खतरों से भरी किसी भी चीज़ को हमें बहुत दूर से दिखा सकते हैं और लाल रंग एलपीजी सिलेंडर की पहचान भी होती है पैक्ट नमबर टू जब आप किसी हॉस्पिटल और लैब में चाते हो तो आपने देखा होगा सभी डाक्टर और नर्ट हमेंसा सफेद रंग का ही कोट पहनते हैं और कभी न कभी आपके मन में ये जानने का विचार ज़रूर आया होगा कि ऐसा ये क्यों करते हैं तो मैं आपको बताता हूँ दरसल ऑस्पिटल और लैब बहुत भी फ्लूइड होते हैं कई तरह के मेडिस्टनल केमिकल जो आसानी से डॉक्टरों और नर्स के कपड़ों में लग सकते हैं और आप जानते होंगे कि सफेद रंग ही एक ऐसा रंग है जिसमें केमिकल और फ्लूइड आसानी से दिखाई दे सकते हैं इसलिए डाक्टर के लिए सफेद रंग का ही कोट चुना जाता है दूसरा करण यह भी है कि सफेद रंग शान्ती और सफाई को दिखाता है जो डाक्टर का उद्देश भी बताता है आप सभी ने अकसर किसी फिल्म या टीवी सीरियल में देखा होगा कि जज साहब किसी भी मुझरिम को जब मौत की सजा सुनाते हैं तो वे सजा को फेपर पर जिस पैन से लिखते हैं उस पैन की निप को तोड़ देते हैं ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करना ना भूले और ऐसे ही और अमेजिंग पैट के लिए वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल वरील अफैट को तब तक के लिए गाईस पीस आउट